आज हम देखेंगे कि बाज़ार में मिलने वाले प्रीमिक्स से केक का स्पॉन्ज कैसे बनाते हैं। Vanilla cake sponge, chocolate cake sponge और रेड वेलवेट तीन ही का ही प्रोसेस सेम है। ओवन नहीं है तो मैं केक पैन में ही बेक करती हूँ, इसलिए हमें पैन को पहले से ही प्री हीट करना पड़ता है। केक बनाने से पहले 10 मिनट आपको पैन को प्री हीट करना है। मीडियम गैस पर आपको पैन, एक स्टैंड और ऊपर से ढक्कन रखना है। यह मेजरिंग कप्स जो आपको प्रीमिक्स और क्रीम को मेजर करने के लिए ज़रूर लगेंगे। पहला एक कप, उसके बाद में आधा, उसके बाद one third, one four cup, एक टेबल स्पून और हाफ टेबल स्पून। इसमें से हमें लगेंगे सिर्फ एक कप, वन फोर्थ कप और आधा टेबल स्पून। अगर आपके पास बैलेंस है तो आप उस पर भी मेजर करके प्रीमिक्स को ले सकते हैं। और यही कप से हम व्हिपिंग क्रीम को भी मेजर करेंगे। तो अब हम लेंगे सिर्फ वो कप जिससे हमें प्रीमिक्स को मेजर करना है। तो ये हुआ वन कप और वन वन फोर्थ कप। और इस टेबल से हम लेंगे घी या ऑयल जो हमें प्रीमिक्स में मिलाकर स्पॉन्ज बनाना है। ये मेरा केक टिन है जो टू बाय सिक्स इंच का है। इससे हम आधा किलो केक बनाएंगे। इसे हम घी या बटर से ग्रीस करेंगे। इस स्पॉन्ज को बेक करने के लिए हम बटर पेपर का यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए हमें इस केक टिन को ग्रीस ही करना है। उसके बाद इससे एक टेबलस्पून मैदे से डस्टिंग करना है। आपका केक टिन पूरे मैदे से कोट होना चाहिए। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। अब एक्स्ट्रा मैदे को हम हटाएंगे। अभी स्टील बाउल में मैं एक कप प्रीमिक्स लूँगी। केक के ऊपर अगर आपकी क्रीम की डिज़ाइन कम हो तो आपको स्पॉन्ज थोड़ा बड़ा बनाना है, और ऊपर से अगर फ्लावर की डिज़ाइन ज़्यादा हो तो आपको क्रीम ज़्यादा लेनी है और प्रीमिक्स कम लेना है। ये हुआ हमारा एक, एक कप। अब लेंगे हम वन फोर्थ कप।
इसका वेट कुछ 230 तक जाता है, लेकिन आप 200 ग्राम से भी स्पॉन्ज बना सकते हैं। और ऊपर की क्रीम कुछ डेढ़ सौ, दो सौ एम एल तक। अब हम इसमें डालेंगे बटर स्कॉच इंसेंस। अब डालेंगे इसमें हाफ टेबल स्पून घी या ऑयल। अब जितना हमने प्रीमिक्स लिया है उससे आधे को थोड़ा सा कम इसमें हम पानी डालेंगे। आप अगर चाहे तो इसमें दूध भी डाल सकते हैं। ये मैंने एक कप लिया था, इसलिए मैंने एक कप का आधा कप पानी लिया और वन फोर्थ कप में आधे से भी थोड़ा कम पानी लिया और ये सब डालकर मैं मिक्स करूँगी। इतने पानी में ये बैटर हो जाएगा। बस आपका भी आपको सिर्फ एक ही रोटेशन में घुमाना है। आप इसे ज़्यादा वक्त ना लगाएं और जल्दी से केक बेक करने के लिए रखना है। आपको जिस फ्लेवर का स्पॉन्ज बनाना है उस फ्लेवर का इंसेंस आपको वैनिला प्रीमिक्स में ऐड करना है। हमें बटर स्कॉच स्पॉन्ज चाहिए था, इसलिए हमने बटर स्कॉच इंसेंस को मिलाया है। ये हमारा बैटर पूरा हो गया है। अब इसे हम केक टिन में डालेंगे। इस बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए। आप इसे दो तीन बार टैप कीजिए ताकि कोई भी एयर बबल्स हो तो वो निकल जाए। तो हम अब एक केक टिन इस प्री हीट पैन में रखेंगे। आपके पास ओवन हो तो आप उसे प्री हीट करके उसमें केक टिन रखें। 30 से 35 मिनट में हमारा केक बेक हो जाएगा। ये देखिए 25 मिनट्स हो गए हैं, लेकिन केक अभी तक पूरा बेक नहीं हुआ है। अब ये हो गया है और केक को चेक करने के लिए आपको स्टिक ही डालनी है अंदर, छुरी डालकर ना देखें। केक बेक हो गया है हमारा। हमारी स्टिक पूरी क्लीन निकल रही है। अगर आप कोई भी इससे बड़ी चीज़ डालेंगे तो उतना गैप हो जाएगा और वहाँ से एयर अंदर जाएगी, इसलिए आपको सिर्फ स्टिक से चेक करना है। और केक को ठंडा बाहर ही होने दे, फ्रिज में ना रखें। अगर आप आज स्पॉन्ज बनाते हो और कल इसका यूज़ करते हैं तो आप उसे ऐसे ही केक टिन में रखकर ढक दीजिए, या आप उसे तीन चार दिन के बाद यूज़ करना चाहते तो उसे प्लास्टिक रैपर से रैप करके फ्रीजर में रखें, फ्रिज में रखें।
अब हम हमारा केक कितने ग्राम का बना है देखते हैं। मैंने केक टिन का वेट टीयर किया है। 354 ग्राम का बना है। तो हमें इससे आधा किलो केक बनाना है तो हम 150 फिफ्टी क्रीम लेंगे, व्हिपिंग क्रीम लेंगे। अब हम प्रीमिक्स का वेट चेक करते हैं कि हमने कितना ग्राम प्रीमिक्स लिया था। ये हुआ एक कप और ये वन फोर्थ कप। इसका वेट टू थर्टी फोर है। आप अगर केक के ऊपर क्रीम से कुछ ज़्यादा डिज़ाइन करना चाहते हैं तो आप थर्टी ग्राम प्रीमिक्स कम भी ले सकते हैं। दो सौ ग्राम प्रीमिक्स से भी आधा किलो का केक बनता है और 200 ग्राम प्रीमिक्स ले और 200 सौ आप व्हिपिंग क्रीम ले सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि हमें कितना प्रीमिक्स लेना है कैसा केक बनाने के लिए। मार्केट में रेडीमेड मिलने वाले प्रीमिक्स से तो स्पॉन्ज बनाना हमने इस वीडियो में सीखा है। अगले वीडियो में इस स्पॉन्ज के साथ हम एक केक डिज़ाइन भी बनाना सीखेंगे। उसी के साथ सीखेंगे व्हिपिंग क्रीम को कैसे व्हिप करते हैं। और मेरे कुछ केक डिज़ाइंस और केक डिज़ाइंस की प्रोसीजर के वीडियोस की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, प्लीज़ आप उसे एक बार ज़रूर देखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। See you soon.